नमस्ते दोस्तों मैं पुनम आपका सागत करती हूँ अपने चैनल पीवी फैसन एन इस्ट्रचिंग में जहां मैं बात करती हूँ फैसन ब्यूटी एन इस्ट्रचिंग की तो आज मैं सेयर करूंगी आप लोगों के साथ एक ऐसी होम रेमेडी जिससे कि आपके आखों के जो और इसका रिजल्ट देखिए इसका रिजल्ट बहुत ही इफेक्टिव रहता है और इसको मैंने खुद बनाया है और त्राइ किया है इसलिए आप लोगों के साथ सेयर कर रही हूँ देखते हैं इस रेमेडी को कैसे त्यार करते हैं इसमें कुछ ज्यादा नहीं लगता है आपके घर में जो चीजे हैं आप उन से रेमेडी बना सकती है असानी से तो अगर ये वीडियो मेरी अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए को मेरी वीडियो को लाइक कीजिए गा और मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड एंड फैमली के साथ सेयर खड़कि के लिए हम लेंगे मलाई फरेस दूद की मलाई और और लेंगे अधा कटा हुए नीबू और फरेस एलो बीरा फरेस एलो बीरा लेंगे और कॉकंबर का जूस एक कॉकंबर लेंगे पहले नीम्बू के कुछ दो चार बून डालेंगे ज्यादा नहीं फिर हम कुकम कर दो चार बून डालेंगे ज्यादा बून डालेंगे ज्यादा नहीं कर दोर बून डालेंगे ज्यादा नहीं अपिस रेमेडी को अपने फ्रीज में एक हफते तक इस्टोर करके भी रख सकती हैं ये खराब नहीं होगी और इसे इस्तेमाल कर सकती हैं रोच अब अब उसी रेमेडी को उसी पेश्ट को हम अपनी थर्ड वाली फिंगर से ऐसे लेके ऐसे अपनी आखों के नीचे ऐसे मसाज करेंगे अपने ऐसे रिपीट नहीं करना है इधर को ही ऐसे ले जाना है ऐसे दोनों हथों से एक साथ कम से कब दस मिनट तक रात में सोने से पहले ऐसे करना है सोने से पहले आपको ऐसे करना है यह पेश्ट अपनी आखों के नीचे अच्छे से लगा लेना है और फिर आराम से सो जाना है मॉर्निंग में उठके फ्रेस पानी से अपना फेस धुल लेना है और यह आप लगातार 21 दिन तक अपनी आखों के नीचे ट्राई करिए उसके बाद देखिए रिजल्ट कितना अच्छा मिलता है आपके आखों के नीचे के डार्क सरकल बिल्कुल ही ठीक हो जाएंगे आप 21 दिन तक इसे रिगुलर इस्तेमाल करें और आपको थर्ड वाली फिंगर से ऐसे ही आखों के नीचे हलके से मसाज करना है ऐसे अगर आपके फेस को नीबू नहीं सूट करता है तो आप नीबू मत डालिए आपने ऐसे करना है आपको के उपर भी लगाना है यह रेमेडी रात में ही यूज करना है रात में सारे काम खतम करके और जब सोने चले तो आखों के नीचे यह लगा लें और आरांध से सो जाए और इसके बाद आप 21 दिन इसे लगातार यूज करके देखिए फिर उसके बाद देखिए इसका रिजल कितना अच्छा आता है तो क्योंकि मैंने खुद अपने आखों के नीचे अप्लाई किया है मेरे पहले बहुत डार्क सरकल हो गये थी इस टाइम तो क्योंकि अगर आप ज़्यादा टेंसर लेते हैं या फिर आप किसी बात को लेकर ज़्यादा सोचते हैं या फिर किसी बात को लेकर आप बार बार और वहीं आपके दिमाग में चलता रहता, आप अपनी रिगलर मेंद नहीं ले पाते हैं, तो आपकों के नीचे डार्ट सरकल खोली जाते हैं, यह नॉर्मल है, निच्रॉल है, तो आप इस रेमिडी को जरूर यूज करिए, और ट्राइ करिए, फिर आप अपना एक्सपीरिय में यूजर पाइज आपकों के बाइज अचिकर अपना एकों के जिया आपकों केता हैं, बाइज यूजरॉए्डब्स करिए टिरो आपकों कर दो आपकों के लाग कर दोग्वाई